सीरिल राधा मोहन में राधा की जान को अब खत्रा है मतलब ऐसा खत्रा है कि जिससे बचना राधा के लिए मुश्किल हो सकता है क्या है ना कि मोहन की मा ही असली गुनेगार है ये बात राधा को पता लग गई थी अब कहीं ऐसा ना हो कि जो हाल तुलसी का हुआ यू अंडिस्टेंड ना बल्कि कहना चाहिए जो काम तमाम तुलसी का हुआ अब राधा खाना हो जाए कुछ तो सूचना होगा कि चामी तुम उस आख से कैसे बची हमने तुमारे सार पर चात गिरते हो देखिया एक चहरे पर कई चहरे लगा लेते हैं लो लेकिन जूट का चहरा कितना भी सुन्दर दिखे पर एक न एक दिन उसकी असलियत जरूर नजर आती है जूट का अंधेरा कितना भी घना हो लेकिन सच की एक रौष्णी से वो हार जाता है जैसे आज का अदंबरी का सच सामने आ चुका है वो भी राधा के सामने आप ही अमारी तुर्जी जीची की कातिन कुनी आउनकी अमारे चुड़ते हमारे सब्सक्राइब आत्यार हो रहादा एसे कुछ देश हुई भाग एसे प्यारी प्यारी मम्ता माई डायलोग बोल कर तुम्हारे कहे हुए हर सच को जूट बना देखे नहीं चाब़े के लिए है यह हमारी जंग किसी और चीज के लिए है मुझे अपने घर में अपना वर्चस्व चाहिए मैं चाहती हूँ कि इस घर में मैंने जो सामराजे इतने सालों से खड़ा किया है उस साम राजे की सामराग में मैं ही रहनी चाहिए कोई और नहीं, अभी आ गई है बहू, तो ये ना चाहते वेवी जो धिरे-धिरे अपना अधिकार जताने लग रही है, तो वो मारजी को अंदर ये अंदर नहीं पसंदारी, बाहर से वो दिखा रही कि हाँ, हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अंदर ये अंदर दिखा र आई है क्योंकि उसके बाग के बिहारी ने उसे बचा लिया है ताकि कादंबरी का सच सामने आ सके त्रिवेदी परिवार का सिक्का खोटा निकल जाएगा ये किसी ने सोचा ना था क्योंकि कादंबरी जो अब तक अच्छा और सच्चा बनने की कोशिश कर रही थी अब उसकी असलियत उसका नया रूप नजर आ चुका है कादंबरी त्रिवेदी इस घर में अगर आई है तो वो किसी अजेंडा से आई है उस अजेंडा के धीरे धीरे परते हैं ये लड़की खोलने की कोशिश कर रही है तो ये जंग उसकी भी है मैं नहीं चाहती के मेरे जो असली मकसद हैं वो सारे मकसद ये जान जाएं और उसके पीछे पीछे मैंने क्या नहीं किया ये सब कुछ ये जानने के कोशिश कर रही है तो हमारी वो लड़ाई उससे जादा पड़ी है अ इसलिदाई लड़ाई में इन्होंने तुल्सी जी का कतल किया था वो राधा जान चुकी है और क्यू किया था किस वज़े से किया था और मोहन जी से क्यूं दिखावा करी वो बहुत प्यार करेऊ, ये सब कुछ राधा जानना चाहते है तो बस ये मा जी को पसंद नहीं आ रहा है कि इतनी जासुसी क्यों कर रही है चुपचप रहती तो ज़्यादा अच्छा था अब ये खुदी फसेगी लेकिन राधा है कि कादंबरी की चाल को काम्याब नहीं होने देगी वो कितना भी ड्रामा कर ले जैसे कि आज उसने कावेरी के साथ किया है लेकिन हर ड्रामे का क्लाइमिक्स जरूर आता है जहां हमेशा जीद सिर्फ सच्चाई की होती है मुंबई से विशाल शर्मा के साथ एबिपी न्यूज रिपोर्ट एबिपी न्यूज आपको रखे आगे